Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है ज्योति। तो आज मैं ऐसे कुछ कॉमन क्वेश्चंस का आंसर करने वाली हूँ जो इस वक्त उस हर स्टूडेंट के मन में चल रहा है जिसने अभी अभी स्टेज वन क्लियर किया है शॉर्ट हैंड का, चाहे वो एसएससी का हो या फिर C R C I S F का हो, सी आर पी एफ का हो या किसी हाई कोर्ट का हो। ठीक है, तो कुछ ऐसे कॉमन कन्फ्यूजन हैं जो सबके माइंड में रहते हैं, तो उनका मैं आंसर करने वाली हूँ आज। तो वीडियो आप पूरा देख लेना, ठीक है। एंड I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं एंड आप इधर उधर ना भटकें और अपना एक गोल सेट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो सवाल है वो ये है कि मैंने शॉर्ट हैंड का स्टेज वन क्लियर कर लिया है एंड मेरी बेसिक्स भी ख़त्म हो गई हैं, अब मुझे एग्ज़ाम तक स्पीड अचीव करनी है विद एक्यूरेसी, तो उसके लिए मैं क्या करूँ? काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के माइंड में एक क्वेश्चन चल रहा है, स्पेशली उनके जो फर्स्ट टाइम स्किल टेस्ट में बैठने वाले हैं। तो इसका सिंपली आंसर ये है, टोटली टोटली डिपेंड करता है आपके स्किल टेस्ट के डेट पे। देखिए, अगर अगर आपका एग्ज़ाम नेक्स्ट टू मंथ्स में होने वाला है तो फिर ये थोड़ा सा मतलब मुश्किल है, ठीक है, इसको अचीव करना। मैं ये नहीं कह रही कि नामुमकिन है, हो सकता है, लेकिन उसके लिए फिर आपको मेहनत डबल करनी पड़ेगी। मतलब ये कि जहाँ आप पहले चार घंटा देते थे वहाँ आपको आठ घंटा देना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कह रही कि कंटिन्यूसली दीजिए, ऑब्वियसली बीच बीच में ब्रेक ले लेके करना है आपको, लेकिन आपको मेहनत फिर डबल करनी पड़ेगी। और ये तो चलो उनके लिए जो अभी कुछ कर नहीं रहे हैं, या तो कॉलेज जाते हैं या फिर कुछ भी नहीं कर रहे अभी, और एज भी सही है। अब मैं बात करती हूँ उन लोगों की जो कि जॉब होल्डर भी है साथ के साथ, और साइड बाय साइड ये चल रहा है उनका गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन, और उनका भी स्टेज वन क्लियर हुआ है। तो अगर मैं उनको एडवाइस दूँ तो मैं उनसे ये कहूँगी कि इस एग्ज़ाम को लेके फिर आप कम होप रखिए थोड़ी, क्योंकि एक होता है ना एग्ज़ाम जब होता है तो उसमें फ्लक्चुएशंस रहती हैं, तो उन फ्लक्चुएशंस को आप फिर हैंडल नहीं कर पाएंगे अगर आप टाइम नहीं देंगे तो। इसलिए आपको टाइम देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप जॉब नहीं छोड़ सकते तो मैं आपसे यही कहूँगी कि आप फिर किसी और एग्ज़ाम पे अपना फोकस रखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो स्पेशली SSC steno वाले स्टूडेंट्स करते हैं जिन्होंने अच्छे मार्क्स से ग्रेड सी एंड डी दोनों की कट ऑफ क्लियर की है या फिर दोनों में से किसी एक की भी कट ऑफ क्लियर की है। वो ये कहते हैं कि मैंने स्कोर तो अच्छा किया है बट मुझे शॉर्ट हैंड नहीं आती है। तो इन स्टूडेंट्स के लिए सिंपली एक लाइन में मैं आंसर दूंगी और वो ये है,
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
वेल जोक्स अपार्ट, बट ये क्वेश्चन वही स्टूडेंट्स कर रहे हैं जिनको शॉर्ट हैंड को लेके कोई नॉलेज नहीं है, वो बस ऐसे एग्ज़ाम दे आए और गलती से उनका स्कोर भी बहुत अच्छा आ गया। तो मैं आपको सीरियसली बताऊं तो चार से पाँच महीने बेसिक लग जाते हैं सीखने में, और अगर आप जॉब करते हैं या फिर बहुत लेज़ी हैं, तो सात से आठ महीने तो कहीं नहीं गए। तो बेटर है आप इस एग्ज़ाम को छोड़िए और किसी और एग्ज़ाम पे फोकस करें। इसमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करें इधर उधर सवाल पूछ के, क्योंकि इसका प्रैक्टिकल आंसर यही है कि इम्पॉसिबल है ये इतने कम टाइम में। कम टाइम में क्या, आपको बिल्कुल भी नहीं पता तो फिर तो सवाल ही नहीं पैदा होता ना, तो और एसएससी आपको इतना टाइम देगी नहीं, तो इसलिए आप कुछ और गोल को सेट करिए। आगे बढ़ते हैं। अगला जो सवाल है वो ये है कि मैंने फ़र्स्ट अटेम्प्ट में SSC steno stage one clear किया है या कोई भी अदर एग्ज़ाम का स्टेज वन क्लियर कर लिया है और अब मुझे स्किल टेस्ट में बैठना है और मेरी स्किल भी बहुत अच्छी है, मैं अस्सी वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिख लेता हूँ या लिख लेती हूँ, या मैं सौ वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिख लेता हूँ या लिख लेती हूँ, बट वो नर्वसनेस आ रही है अंदर कि कैसे होगा कैसे होगा, वो होता है ना एक नर्वसनेस आती है फर्स्ट टाइम की, तो उसको कैसे मैनेज करना है। सी हाँ, मैं इस बात से टोटली एग्री करती हूँ कि जब भी आप फर्स्ट टाइम स्किल टेस्ट में बैठते हैं तो एक नर्वसनेस आती है अंदर कि पता नहीं मुझसे होगा या नहीं होगा, और साथ ही साथ उस चीज़ का भी प्रेशर पड़ रहा होता है कहीं इस वजह से ये जॉब मेरे हाथ से ना निकल जाए। I understand. तो इस चीज़ को मैनेज कैसे करना है? इस चीज़ को मैनेज इस तरह से करना है कि आप जो भी डिक्टेशन ले रहे हैं, यानी कि अगर आपके एग्ज़ाम में रिक्वायर्ड है एट्टी स्पीड, तो आपको हंड्रेड की स्पीड पे डिक्टेशन लेके चलने हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में फ्लक्चुएशंस हो सकती हैं और अच्छे लेवल के हो सकती हैं। SSC steno का मतलब एक रहता है कि हो सकता है उसमें ना हो, हो सकता है आपको अस्सी पे ही लेके चलें और हो सकता है उसमें फ्लक्चुएशन ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ के लिए आप पहले से ही प्रिपेयर होके चलें कि आपको जो डिक्टेशन है वो हंड्रेड की स्पीड पे लेके चलना है, क्योंकि अभी हाल ही में ऐसा हुआ है, अभी जितने भी स्टूडेंट्स ने ई पी एफ ओ का स्टेज टू यानी कि स्किल टेस्ट दिया है, उनके साथ ऐसा हुआ है, उनकी रिक्वायर्ड स्पीड थी एटी, बट जो उनको डिक्टेशन बोली गई है वो नाइन्टी फाइव टू हंड्रेड की स्पीड में बोली गई है। तो इसलिए आप पहले से ही प्रिपेयर रह के चलें, आप यही मान के चलें कि आपके लिए हंड्रेड डब्ल्यू पी एम का स्किल टेस्ट है, ठीक है। एट the end मैं यही कहूँगी, जो भी स्टूडेंट्स जिनकी स्पीड अभी ज़्यादा है नहीं, बेसिक चल रही है, ख़त्म होने वाली है और एसएससी जो है स्किल टेस्ट अगले दो से तीन महीने में डिक्लेयर कर देता है, तो मैं उनसे ये कहूँगी कि आप स्किल टेस्ट में ज़रूर बैठें, एक्सपीरियंस लें इस चीज़ का, क्योंकि होता है ना फर्स्ट टाइम में और सेकंड टाइम में थोड़ी सी नर्वसनेस रहती है, लेकिन थर्ड टाइम में हो जाता है, सब क्लियर हो जाता है। तो इसीलिए आप इस एग्ज़ाम में ज़रूर बैठें और स्किल टेस्ट अच्छे से दें। और वो स्टूडेंट जिन्होंने सिर्फ कट ऑफ जितना मार्क्स क्लियर किया है, यानी कि कट ऑफ गई है एक सौ आठ तो स्कोर किया है एक सौ नौ, तो आपको ये अच्छे से पता है कि SSC steno में तो आपको कोई चांस नहीं है। बाकी जो अदर एग्ज़ाम्स हैं उसमें अगर आप प्लस टेन लेकर आए हैं कट ऑफ से, तो आप थोड़ी सी होप रख सकते हैं, क्योंकि अदर एग्ज़ाम का मैं इतना कह नहीं सकती, उनका फ्लक्चुएट होता रहता है, ठीक है। तो तभी आप उसको दीजिए, अदरवाइज़ कट ऑफ जितने मार्क्स में तो आपका सिलेक्शन पॉसिबल है ही नहीं। हाँ, और अगर आपको स्किल टेस्ट का एक्सपीरियंस है, पहले भी आपने एक आध एग्ज़ाम दिए हैं, तो भी आप इसे अवॉइड करिए। अगर फर्स्ट टाइम है तो ही आप इसे अटेम्प्ट दीजिए।
सो, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं वो बिल्कुल प्रैक्टिकल दिए हैं और ये सभी आंसर्स आपको अपना टाइम ख़राब करने से बचाएंगे और इधर उधर भटकने से भी बचाएंगे। तो बेटर है आप अपनी प्रैक्टिस पे पूरा ध्यान दीजिए। और इसके अलावा भी अगर आपकी कोई डाउट है तो आप Telegram Channel पे पूछ सकते हैं और साथ ही कमेंट सेक्शन भी आपके लिए खुला है। और that's all, thank you for listening me, thank you.